कल मैंने देखा आपको भी बुरा लगा मैं आपके कमरे में जब चाई पे ने आया आपने मेरे साथ अपना दुख शेर किया कि जब एल जी साब ने भाशन शुरू किया ये सारे खड़े हो गए नारे लगाने क्या कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो और पीछे से दो ज़ने कह रहे थे दारू की दुकाने बंद करो अब इनको भी नहीं पता है आज नारे किस चीज के लगाने हो उपर से आया तो था उपर से आया तो था तो दो ज़ने कह रहे थे दारू की दुकान बंद करो आगे वा वाले निकाबे आज कश्मीर आज कश्मीर वाला नारा लगाना है तो जैसे रैलियां होती हैं उसमें कुछ टीवी वाले माइक लगा देते हैं कि हाँ जी किसलिए आयो तो वो यू यू देखता है किसलिए क्या हाल बना दिया इंगा इस लिए थोड़ी राजनी ते माय थे इसलिए थोड़ी राजनी ते माय थे एक पिक्चर आई थी बंटी और बबली उस पिक्चर में एक सीन था कुछ लोग एक नेता के घर के सामने जाते हैं हमारी मांगे पूरी करो हमारी मांगे पूरी करो नेता बाहर आता है क्या मांगे हैं तो सारे इक दूसरी की तरफ इनको पता ही नहीं क्या मांगे आज सारे देश की सारी भारते जंता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है इसलिए राजनीटी करने आये थे पिक्चरों के पोस्टर अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे घर जाके बच्चे पुछेंगे पापा क्या काम करते हो पिक्चरों के पोस्टर लगाता हूं आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को विवेक अगनी होत्री के चर्णों में शरन लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधानमंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया अगर किसी प्रधानमंत्री को कह रहे है कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी टैक्स फ्री क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौक है विवेक अगनी होत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जोने देख लेंगे कि दिन के अंदर टैक्स फ्री की क्या जरूरत है यूट्यूब पे क्यों नहीं डल कल एक मैंने अख़ खटर साब के खटर साब देखो यह फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके करेगा भाई साब कश्मीरों कश्मीरी पंडितों के नाम पे कोई कुछ लोग करोडों करोडों रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया क्या कर रहे हो वो करोडों कमा गया कश्मीरी पंडितों के नाम पे करोडों कमा गया और तुम लोग पोस्टर लगाते रहे हैं क्या हाल बना दिया तुम लोगों का यार आंखे खोलो तुम लोग भेड बक्रियों के तरह हांक रखा है पूरे बीजेपी वालों को भेड बक्रियों के तरह हांक रहे हैं एक दिन बोले तीन काक्रिशी कानून लेके आए हैं बहुत शांदार हैं और फिर नीचे मेसेज आया भी सारे जने तारीफ परो मोदी जी के सारे बोले वाह मोदी जी वाह क्या मास्टर स्ट्रोक है और मेरे को याद है इसी सदन के अंदर इन लोगों ने उन तीनों कानून की खुब तारीफ की थी बोले क्या मास्टर स्ट्रोक है और क्या शांदार कानू लेकिया है एक साल के बाद फिर आया वे तीनों कानून वापस ले लिए बोलो फिर तारिफ करो मोदी जी की बही कानून बिकार थे मोदी जी क्या इसी सदन के अंदर इन लोगों ने इतनी बेशर्मी दिमाग पे ताला लगा रखा इन्होंने का वाह मोदी जी वाह क्या तीनों कानून खराब थे आपने वापस ले लिए अदेश को बचा लिया क्या मास्टर स्ट्रोक क्या हाल बना दिया आप लोगों का यार फिर थोड़े दिन बात बोले बएड़ि दुकानों के खिलाफ करो फिर सारे जैने दुकान बन्द करो अब दृरू ठीक हो गई हम दिनली में आजकल तो शोर नहीं करते है तुम लोग आप कश्मीर फाइल आ गई पहले क्रिशी का नूंद रोज काम दे रखा है तुमको कुछ ना कुछ उपर से आ जाता है काम दे रखा है आप दारू की दुका ने मेरा एक ही निवेदन है मेरे बीजेबी के साथियों से आप तो अपनी हो आप तो सबब मेरे छोटे भाई बड़े भाई बिदुरी साब तो बड़े भाई है मेरे आप तो सारे अपने हो यार थोड़ा सा देश के बारे में सोचो यार थोड़ा देश के बारे में सोचो हिटलर भी जो था वो कम से कम अपने चम्चों को नौकरी देता था रोजगार आपके घर में कोई खाने पिने का इंतिजाम करा आपकी बिजली का इंतिजाम करा केजरी वाल काम आता है आपके आपके भी घर की फ्रीक रखी है दिली के बारा लाख वच्चों को नौकरी दिये मैंने स्कूल ठीक कर दिये अस्पदाल ठीक कर दिये आपके घर में कोई बिमारों केजरी वाल दवाई पहुचाता मोधी दवाई नहीं पहुचाता केजरी वाल काम आया मैं बीजेपी के सारे कारे करताओं से कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो बीजेपी के सारे सपोर्टर्स को कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो ये भेड़ चाल बंद करो भेड़ बक्रियों के तरह हांक रहे हैं आपको ये सब बंद करो दिमाग खोल के सारे जने बीजे पी छोड़ के आम आदमी पार्टी में आ जाओ आपको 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 इज़्जत मिलेगी सम्मान मिलेगा आपसे कता ही जुटे नारे निलेगवाएंगे आपको आपको साथ लेंगे हम राश्टर निर्मान करेंगे आपके साथ मेंगे यह पोस्टर भी नहीं लगवाएंगे जुटी फिल्मों के और जो भी करना हो कम से कमयार ये पिक्चर का प्रोमोशन करना तो बंद करो गंदे लगते हो तुम लोग अच्छी शोबह नहीं देता आप लोगो यार आप अच्छे आदमी हो कुछ करने आये थे मिलिए ते मैं कहा पिक्चर के पोस्टर प्रो प्रोमोशन करने में लगा दिया कल अलजी साहब की स्पीच पूरे देश ने सुनी अलजी साहब को एक तरह से केंदर सरकार का नुमाइंदा माना जाता है अलजी साहब ने भी हमारी सरकार की कितनी तारीफ करी पचास परसेंट जीडीपी पांच साल के अंदर बढ़ गया भारत में आज तक कभी किसी राज्य का नहीं बढ़ा इतने शांदार काम दिल्ली सरकार ने की है कि केंदर सरकार द्वारा नियुक्त अलजी साहब ने भी कि दूसरी सरकार की आम आदमी पार्टी की सरकार की भुरी भुरी शब्दों में तारीफ की मैं अलजी साहब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं और इस धन्यवाद प्रस्ताव का समर्ठन करता हूं